राधे राधे एवरीवन, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का radhekrishnabhakti में। आज इस वीडियो में हम कामदा एकादशी की पूजा विधि देखेंगे। हिंदू नववर्ष की ये पहली ekadashi होती है। इस ekadashi पे भगवान त्रिलोकीनाथ की पूजा की जाती है। तो त्रिलोकीनाथ तो भगवान विष्णु जी हैं, तो आप इस ekadashi पे भगवान विष्णु जी की पूजा करें। तो आप पूजा करने के लिए चौकी लगा लें, चौकी पे पीले रंग का वस्त्र बिछा लें या फिर आप चाहे तो अपने मंदिर में भी पूजा कर सकते हैं। अब देखिए, हम तिलों का आसन देकर भगवान विष्णु जी की मूर्ति या फोटो जो भी स्वरूप है आपके पास, उनको विराजमान कर लेंगे। अगर आपने भगवान जी की मूर्ति ली है पूजा के लिए तो आप उनको पंचामृत से स्नान कराएं। इसके बाद आप उनकी पूजा करें। तो देखिए, मैंने तिलों का आसन देकर सुपारी स्वरूप में गणेश जी को विराजमान किया है। आप चाहे तो गणेश जी की मूर्ति भी ले सकते हैं। और देखिए, अगर आप लड्डू गोपाल जी की सेवा करते हैं तो उन्हें भी पूजा में ज़रूर से विराजमान करें, क्योंकि लड्डू गोपाल जी भी भगवान विष्णु जी के ही बाल स्वरूप है। अब हम जल के छींटे लगाकर भाव रूप में भगवान जी को स्नान करा लेंगे। और देखिए, हमने लड्डू गोपाल जी का पहले ही स्नान श्रृंगार कर लिया है। अब हम सबसे पहले पूजा में दीपक जलाएंगे। दीपक हमारे पूजा का साक्षी होता है। इसके बाद हम गणेश जी को वस्त्र रूपी कलावा अर्पित करेंगे, चंदन से तिलक करेंगे, रोली से तिलक करेंगे, हम जनेऊ अर्पित करेंगे और हम फूल अर्पित करेंगे। कामदा एकादशी का व्रत करने से व्यक्ति के सभी कामनाएं पूर्ण हो जाती है। ekadashi का व्रत करने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। अब देखिए, हम भगवान विष्णु जी को चंदन से तिलक करेंगे। फोटो में विराजमान हम सभी को तिलक करेंगे। गोपाल जी को भी हम तिलक करेंगे। वस्त्र रूपी हम भगवान जी को कलावा अर्पित करेंगे। फूल या फूल माला जो भी हो आपके पास, आप वो अर्पित करें। जनेऊ अर्पित करेंगे। भगवान विष्णु जी को पीले रंग के फूल अति प्रिय है, तो आप पीले रंग के फूल अर्पित करें। अब हम सभी को तिल अर्पित करेंगे। ekadashi पे चावलों का प्रयोग ना करें, पूजा में तिल का ही प्रयोग करें। इसके बाद हम इत्र लगाएंगे। भगवान जी को इत्र अति प्रिय होते हैं, तो आप पूजा में इत्र का प्रयोग जरूर करें। अब देखिए, हम भगवान विष्णु जी को और गोपाल जी को तुलसी अर्पित करेंगे। जब भी आप भगवान श्री हरि की पूजा करें, उन्हें तुलसी जरूर से अर्पित करें। इसके बाद हम सभी को धूप दिखाएंगे। तो कामदा एकादशी का व्रत 19 अप्रैल दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। व्रत का पारण समय 20 अप्रैल को सुबह पाँच बजकर पचास मिनट से लेकर आठ बजकर छब्बीस मिनट तक है। तो आप इस बीच अपने व्रत का पारण जरूर से कर लें, क्योंकि ekadashi व्रत का पारण द्वादशी तिथि समाप्त होने से पहले कर लेनी चाहिए।
इसके बाद देखिए हम दक्षिणा अर्पित कर देंगे ताकि यदि हमारे पूजा में कोई कमी हुई हो तो वो पूरी हो जाए। अब हम भोग लगाएंगे तो हम गणेश जी को अलग से भोग लगाएंगे। और देखिए कामदा एकादशी पे भगवान श्री हरि को लौंग का भोग लगाया जाता है। सभी कामनाओं को पूर्ण करने वाली ekadashi है, तो आप इस ekadashi पे भगवान को लौंग का भोग जरूर लगाएं। इसी के साथ आप कोई भी ऋतु फल का भोग लगा सकते हैं। आप जो भी फल का भोग लगाना चाहें आप उस फल का भोग लगाएं। बस आपको अन्न का भोग नहीं लगाना है, क्योंकि ekadashi पे अन्न का भोग भगवान जी को नहीं लगाया जाता। इसके बाद देखिए मैंने मिट्टी के छोटे से घड़े में जल अर्पित किया है, क्योंकि अभी गर्मियाँ शुरू हो गई हैं। अब हम एक लोटा जल ले लेंगे और हाथ में हम थोड़े से तिल या फूल लेके कामदा एकादशी व्रत की कथा सुन लेंगे। कथा सुनने के बाद हम तिल भगवान की फोटो के पास अर्पित कर देंगे। इसके बाद देखिए कामदा एकादशी पर हमें छोटा सा हवन करना होता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे तुलसी जी की सूखी हुई लकड़ी ली है, आप उपले को भी सुलगा के ले सकते हैं। अब देखिए हम अग्नि प्रज्वलित कर लेंगे और हम घी से आहुति देंगे। इसके बाद देखिए लौंग हमें ज़रूर से अग्नि में अर्पित करना है, तो हम भगवान जी को अग्नि में ही भोग अर्पित करेंगे। इसके बाद हम हवन सामग्री से हवन करेंगे। तो आप भगवान के मंत्रों की आहुति दें। और देखिए आप इस ekadashi पे हवन सामग्री से छोटा सा हवन जरूर करें। हवन का विशेष महत्व है इस ekadashi पे, तो आप भगवान के मंत्रों से हवन जरूर से करें। इसके बाद हम प्रेम पूर्वक आरती करेंगे। तो हम गणेश जी की, गोपाल जी की और विष्णु भगवान की सभी की आरती कर लेंगे। आरती के बाद हम हाथ जोड़कर पूजा में हुई भूल चूक के लिए भगवान जी से क्षमा याचना करेंगे और अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करेंगे। अब देखिए हम हाथ में थोड़े से जल लेके आचमनी कर लेंगे। तो इस तरह से हम कामदा एकादशी की पूजा करेंगे। और देखिए कामदा एकादशी सभी कामनाओं को पूर्ण करने वाली ekadashi है, तो आप व्रत जरूर से करें और भगवान त्रिलोकीनाथ की पूजा आराधना करें। ekadashi व्रत की कथा और महत्व को जरूर से पढ़ें या सुनें। अगर वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल radhekrishnabhakti को सब्सक्राइब करें। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।